पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन के लिए कैबिनेट मंत्री आदित्य ठाकरे सोमवार को खापरखेड़ा थर्मल पावर स्टेशन के नांदगांव स्थित ऐश डंपिंग यार्ड का दौरा करने पहुंचे।
आदित्य ठाकरे ने बताया, फ्लाई ऐश डंपिंग 4 फरवरी से ही बंद कर दिया गया था। आज स्थिति का जायजा लेने के बाद हमने निर्देश दिया कि फ्लाई ऐश डंपिंग पाइपलाइन को तुरंत हटा दिया जाए और जिस स्थान पर राख डाली जा रही है उसे साफ किया जाए। बिजली जरूरी है, लेकिन हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि पर्यावरण को कोई नुकसान ना हो। उन्होंने कहा, हमें नंदगांव में फ्लाई ऐश डंपिंग के माध्यम से प्रदूषण के संबंध में शिकायतें मिली थी। मैंने वीडियो में भी इस बारे में पूरी जानकारी लेते हुए देखा था, लेकिन मुझे नांदगांव आकर वास्तविक स्थिति देखनी पड़ी। बैठक के बाद मैंने डंपिंग बंद करने के निर्देश दिए। आपको बता दें कि इससे पहले भी आदित्य ठाकरे को फ्लाई ऐश को लेकर लगातार शिकायतें मिलती थीं। इससे पहले उन्होंने कहा था कि नागपुर के लोगों द्वारा मिल रही लगातार फ्लाई ऐश के नंदगांव में डंप करने की शिकायत के बाद मैंने वहां के लोगों और एनजीओ से बात की और इस समस्या को समझने की और इसके प्रभाव के बारे में बात की। साथ ही मैंने महाराष्ट्र प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को इस मुद्दे को तुरंत सुलझाने को भी कहा। नांदगांव से BCN news के लिए अरुण महाजन की रिपोर्ट।